कंट्रोलर और मॉडल डायरेक्टरी स्ट्रक्चर बनाने के बाद और क्रूड ऑपरेशंस, क्रूड यानी कि create, read, update, delete, CRUD operations चालू करने से पहले कुछ चीज़ें इंपॉर्टेंट है करना। उसमें से पहली चीज़, ये जो क्रूड ऑपरेशंस है ये हम करेंगे किसके साथ, उसके लिए हमें डेटा की ज़रूरत है और डेटा स्टोर करने के लिए हमें एक डेटाबेस की ज़रूरत है। So in this playlist we are using MySQL database. अभी MySQL database install करने के दो ऑप्शंस आपके पास है। उसमें से पहला ऑप्शन तो ये, एक तो आप ये XAMPP नाम का एक एप्लीकेशन आता है उसे इंस्टॉल करो, या फिर आप स्टैंड अलोन MySQL server को अपने कंप्यूटर के अंदर इंस्टॉल करो। अभी इन दोनों ही केसेस में, मतलब चाहे आप XAMPP के जरिए, XAMPP is application जो Apache, MySQL, PHP, Python वगैरह ऐसी चीज़ें इंस्टॉल करता है एक साथ में। नो मैटर किस वे से आप इंस्टॉल कर रहे हो, ये MySQL Workbench नाम का एक सॉफ्टवेयर है। This is officially recommended and I guess created also by MySQL community and published by also them. So इस एप्लीकेशन के जरिए आप क्या कर सकते हो, यहाँ पे डेटाबेस वगैरह क्रिएट कर सकते हो, फिर उस डेटाबेस के अंदर टेबल्स वगैरह बना सकते हो। So this is a recommended tool by MySQL itself, so आप इसे इस्तेमाल कर सकते हो। अभी ये टूल ओपन करने के बाद आपको ऐसा एक लोकल इंस्टेंस ऑटोमेटिकली दिखाई देगा। You have to just click on that local instance. ज़्यादा से ज़्यादा वो आपको यूजर नेम पासवर्ड पूछेगा, बाकी सारा प्री कॉन्फ़िगर्ड रहेगा एक विंडो के ऊपर, और root is the user name. और अगर आपने कोई पासवर्ड सेट किया नहीं है, मतलब इंस्टॉलेशन विजार्ड के अंदर, तो पासवर्ड फील्ड को आप ब्लैंक रख सकते हो। और उसके ऊपर कनेक्ट करने के बाद ऐसी एक विंडो, एक टैब यहाँ पे ओपन हो जाएगा। अभी यहाँ पे step number one, we have to create a database first. So I will click on this particular icon जिसका नाम है create a new schema in the connected server. So I will click on this icon, एक विंडो ओपन हो जाएगी। Let's create a data, let's name our database as suppose um, Flask underscore tutorial, और यहाँ पे अप्लाई बटन के ऊपर मैं कर दूंगा क्लिक। एक क्वेरी जनरेट हो गई, अगेन अप्लाई, क्वेरी एग्जीक्यूट हो गई एंड फिनिश। अभी यहाँ पे डेटाबेस बनाने के बाद जो अगली स्टेप है वो होगी हमारी टेबल बनाना। अभी टेबल बनाने के लिए ये जो यहाँ पे बनाया हुआ डेटाबेस है वो यहाँ पे आपको दिखेगा। इन केस अगर आपको यहाँ पे वो डेटाबेस नहीं दिखता तो यहाँ पे एक रिफ्रेश बटन है, जो भी चेंजेस आपने अभी अभी किए वो अब मतलब रिफ्लेक्ट नहीं होते यूजर इंटरफेस के ऊपर। You can just click on this refresh button. अभी यहाँ पर इसको यहाँ पे एक्सपांड करने के बाद टेबल्स नाम का एक यहाँ पे ऑप्शन आता है। Right click on the tables option, click on create table, और एक इस तरीके की विंडो ओपन हो जाएगी। अब यहाँ पे दिक्कत यह है, एक बताता हूँ आपको, यहाँ पे एक छोटा सा प्रॉब्लम है जो मुझे भी आया है और आपको भी आ सकता है, अ, मतलब मैक्सिमम केस में। सो यहाँ पे सबसे पहले हम टेबल का नाम चूज करते हैं। If you remember, हमारे वी एस कोड के अंदर जो हमने पाइथन और फ्लास्क का एनवायरनमेंट कॉन्फ़िगर किया है उसके अंदर हम यूजर कंट्रोलर और यूजर मॉडल, ये दो फाइल्स है हमारी। So let's do one thing, let's create user entity और यूजर टेबल। सो यूजर्स ऐसे मैं नाम देता हूँ यहाँ पे टेबल को। अभी कॉलम्स कहाँ पे डाले एग्जैक्टली, सो उसके लिए ये जो हॉरिजॉन्टल लाइन दिख रही है ना आपको आउटपुट सेक्शन के ऊपर वाली, तो इस तरीके का जब तक आपका कर्सर नहीं बनता ये वाला, तब तक वहां पे हॉवर करो, और जैसे ही ये कर्सर बनता है, ये देखो ऐसा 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 वाला, so just click and drag down.
तो क्या होगा, ये जो कॉलम्स वाला जो सेक्शन है वो थोड़ा सा एक्सटेंड हो जाएगा, एक्सपांड हो जाएगा और आपको दिखने लगेगा। यहाँ पे कॉलम नेम में सबसे पहला मैं क्रिएट करता हूँ एक आईडी, उसका टाइप रखूंगा मैं इंटीजर, उसकी प्राइमरी की नॉट नल और ऑटो इंक्रीमेंट, मतलब वन टू ऑटोमेटिकली वो लेते जाएगा। दूसरा कॉलम होगा मेरे टेबल के स्ट्रक्चर में सपोज नेम, उसके बाद ईमेल, फ़ोन लेते हैं एक, एक रोल लेते हैं, और रोल मतलब एडमिन या कोई भी हम रोल सेट कर सकते हैं, और उसके बाद सपोज हम एक लेते हैं पासवर्ड। ठीक है, will either treat email और our phone as our user name. <coughs> अभी इतने सारे फील्ड्स डालने के बाद सबका मैंने जो टाइप है वो वैरकैरी रखा है except this ID. Phone number का भी वैरकैरी रखा है क्योंकि phone number is also character, set of characters. So हम दो फोन नंबर्स की एडिशन नहीं करते, we don't perform any arithmetic operations on phone number. So phone number is also just another string और set of characters like email ID. अभी इतना करने के बाद I just click on this apply button. Again उसने क्वेरी जनरेट कर दी क्रिएट टेबल वाली इस एप्लीकेशन ने मेरे लिए। Apply, query executed and finish. ये टैब अभी मैं कर देता हूँ close. As you can see यहाँ पे जो टेबल्स नाम का जो ऑप्शन है इसके पीछे एक एरो आ चुका है। If I just click on that arrow, users नाम का टेबल बन चुका है। जिस टेबल के ऊपर आप हॉवर करते हो उसके सामने आपको तीन ऑप्शंस दिखाई देंगे इस तरह से। उसमें से तीसरे ऑप्शन के ऊपर मैं करता हूँ क्लिक, तो एक सिलेक्ट स्टार की क्वेरी ऑटोमेटिकली एग्जीक्यूट हो जाएगी। और नीचे अभी चूंकि इस टेबल के अंदर कोई भी डेटा है नहीं, मुझे सारे ब्लैंक दिख रहे हैं, लेकिन स्ट्रक्चर हमारा देखो बन चुका है। चूंकि हमने आईडी ऑटो इंक्रीमेंट रखा था, ऑटोमेटिकली वो नेक्स्ट नेक्स्ट वैल्यू लेते जाएगा। सो मैं सिर्फ नेम, ईमेल, फोन, रोल और पासवर्ड में आपको इंसर्ट करके दिखाता हूँ ताकि हमारा कुछ डेटा यहाँ पे एक रो, एक आध रो तो आ जाएगी। So let's put my name Sagar, Sagar at the rate Gmail dot com. This is not my email ID by the way. Phone number मैं रखता हूँ suppose admin as my role and password एकदम one two three one two three simple password रख दिया। Let's click on apply button. Again उसने एक इस एप्लीकेशन ने वर्कबेंच ने एक इंसर्ट की क्वेरी जनरेट कर दी। Let's click on apply and finish. एक टेबल बन गया, उसके अंदर हमारी एक रो भी बन गई। Now we are ready to start the, I mean we are ready to perform some operations with this table.